हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और हम बात करेंगे दोस्तों इस Video में Western Carriers IPO के फर्स्ट डे Subscription के बारे में। तो देखिए आज पहला दिन था और पहला दिन किस तरीके का रहा, कैसा रहा, इसके बारे में हम इस Video में चर्चा करेंगे। तो दोस्तों पाँच रुपये की फेस वैल्यू के साथ कंपनी अपना IPO लेकर आई है। ये बात ध्यान रखिएगा, आज फर्स्ट डे जरूर कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी इसका दिन बाकी है। कौन कौन से डेज बाकी है, कौन कौन से दिन बाकी है, क्योंकि आप सोच रहे होंगे तेरह तारीख को खुल रहा है, अट्ठारह को बंद हो रहा है, तो कब कब दिन बाकी है। तो बिल्कुल सिक्सटीन्थ, सेवनटीन्थ एंड एटीन्थ, इन तीनों दिन अभी आप और इस इशू में पैसा लगा सकते हैं। तो ये तीन दिन और आपको खुला रहता हुआ नजर आएगा। अब कहेंगे मतलब चार दिन का इशू है, तो हुआ क्या है फ्रेंड्स, बेसिकली सिक्सटीन्थ को ये बात ध्यान रखिएगा, बाजार में क्लियरिंग हॉलीडे या फिर सेटलमेंट हॉलीडे है। उसके कारण दोस्तों जो I P Os थे वो सारे उनको चार दिन तक कर दिया गया, because clearing का हॉलीडे रहने वाला है, राइट। ईद मिलाद की छुट्टी है, जिसके कारण दोस्तों जो I P O sixteen को भी ओपन होने वाले हैं वो भी बेसिकली एटीन को नहीं नाइनटीन को क्लोज होते हुए नजर आएंगे। तो इस तरीके से दोस्तों अब यहाँ पे अब ये पूरे तीन दिन बाकी है, तो चिंता करने वाली कोई बात है नहीं। सो देखिए 163 से 172 का प्राइस बैंड है। अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है, आपको अपर प्राइस बैंड पे अप्लाई करना है। 87 शेयर आपको मिलते हुए नजर आएंगे सिंगल लॉट के अंदर। करीबन 492 करोड़ का दोस्तों ये इशू है, जिसमें से 400 करोड़ का है फ्रेश इशू, तो रिमेनिंग है ऑफर फॉर सेल 92 करोड़ के आसपास का। B S E N S E दोनों पर दोस्तों हमको ये लिस्ट होता हुआ नजर आने वाला है। फ्रेंड्स इसमें एक एप्लीकेशन लगाने के लिए आपको एक लॉट मिल रहा है, जिसमें आपको 87 शेयर्स कुल मिलाकर मिलते हुए नजर आएंगे। 14,964 रुपीज़ का याद रखिएगा एक लॉट है। आप रिटेल में मैक्सिमम 13 लॉट्स तक अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आपको one lakh ninety four thousand five hundred thirty two rupees pay करने पड़ेंगे। आ, रिटेल में जैसे मैंने कहा मैक्स 13 लॉट तक अप्लाई कर सकते हैं, बट हमेशा बात ध्यान रखिएगा अगर ओवर Subscription आ जाता है तो फिर रिटेल में सिर्फ सिंगल लॉट लगाना सबसे बेस्ट ऑप्शन रहता है। फिर अगर आपको ज़्यादा शेयर्स चाहिए तो फिर आप स्मॉल एच एन आई कैटेगरी में लगाइए, जिसमें मिनिमम 14 लॉट्स के लिए आपको अप्लाई करना पड़ेगा, दो लाख नौ हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। Then small H N I max तक आप दोस्तों 66 लॉट तक जा सकते हैं, राइट। मैक्सिमम आप 66 लॉट लगा सकते हैं स्मॉल एच एन आई कैटेगरी के अंदर। और फिर आती है दोस्तों big H N I category, जहाँ पर 67 लॉट्स याद रखिएगा मिनिमम है, और जिसके लिए आपको ten lakh two thousand five hundred eighty eight rupees pay करने पड़ेंगे। बिग एच एन आई के अंदर याद रखिएगा कोई भी लिमिट नहीं होती है, मैक्सिमम आप कितना भी अप्लाई कर सकते हैं। Subscription समझने से पहले दोस्तों समझ लेते हैं हर एक कैटेगरी को कितना कितना ऑफर किया गया है। तो देखिए एंकर इन्वेस्टर्स को 30% जो इशू है वो ऑफर कर दिया गया है। Then Q I P category को 20% ऑफ द इशू ऑफर किया गया है, करीबन 98.58 करोड़ के शेयर्स। एच एन आई कैटेगरी को किया गया है 15% इशू ऑफर, करीबन 73.93 करोड़ के शेयर्स। इसमें बात ध्यान रखिएगा जो बिग एच एन आई कैटेगरी है करीबन उनको 49% के आसपास, सॉरी 49 करोड़ के शेयर्स दिए गए। 15% में से 10% बिग एच एन आई के पास जाता है और 5% स्मॉल एच एन आई के पास जाता है, 24.64 करोड़ के शेयर्स। रिटेल कैटेगरी के पास सबसे बड़ा हिस्सा है करीबन 172.51 करोड़ के शेयर्स, 35% इशू। और कुल मिलाकर कंपनी ने इस तरीके से 492.88 करोड़ को डिवाइड किया है between all the different category. यानी सबसे ज़्यादा जो यहाँ पर आप कह सकते हैं ऑफर किया गया है शेयर्स वो रिटेल पोर्शन किया गया है 172.51 करोड़ का।
अब सब्सक्रिप्शन पे आ जाते हैं। तो देखिए पहले दिन क्यूआईबी की तरफ से कोई खास इंटरेस्ट आपको देखने को नहीं मिला। Fifty seven lakh thirty one thousand share offer किए गए थे, बट अभी तक five thousand eight hundred twenty nine shares के लिए पहले दिन हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिखा, जो मात्र कितना होता है, दस लाख। जी हाँ, अगर आज आप देखेंगे तो कोई खास पैसा आता हुआ नज़र नहीं आया है यहाँ पर, साफ साफ मैं आपको कह सकता हूँ क्यू आई बीज़ का, राइट। तो हमको वेट करना पड़ेगा यहाँ पर क्यू आई बीज़ का जब पैसा आपको अच्छे से आता हुआ दिखेगा, अभी तो कोई खास पैसा नहीं आया है। Then H N I category आती है जो फोर्टी परसेंट के आसपास सब्सक्राइब हुई है। करीबन एच एन आईज ने इस इशू में twenty nine crore forty three lakh के आसपास लगा दिए हैं, राइट। कितना शेयर ऑफर किए गए थे कुल मिलाकर आप देख सकते हैं यहाँ पर forty two lakh ninety eight thousand share offer किए गए थे, जिसका हमें अभी सत्रह लाख शेयर की एप्लीकेशन आता हुआ दिखा है। जिसमें अगर मैं बात करता हूँ बिग एच I category की, तो twenty seven percent big H N I category ने पहले दिन भरा है, यानी बिग एच I category आधी भी नहीं भर पाई। Twenty eight lakh sixty five thousand share offer किए गए थे, लेकिन seven lakh sixty eight thousand share के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिखा। तेरह करोड़ के आसपास दोस्तों पहले दिन आपको बिग एच I की तरफ से पैसा आता हुआ दिखा। वहीं जो स्मॉल एच I category है वो दोस्तों सिक्सटी सिक्स परसेंट तक भरने में कामयाब रही। Fourteen lakh thirty two thousand share offer किए गए थे, तो उसके सामने nine lakh forty two thousand share के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिख गया, यानी सोलह करोड़ रुपए पहले दिन के अंदर दोस्तों स्मॉल एच I से आता हुआ दिखा है। जो रिटेल कैटेगरी है वो one point five one times हमको सब्सक्राइब होती हुई दिखी, यानी जो रिटेल पोर्शन है करीबन एक करोड़ शेयर ऑफर किए गए थे, इसके सामने करीबन एक करोड़ पचास लाख शेयर्स के लिए ऑफर आ गया। करीबन पहले दिन रिटेल ने two hundred and fifty nine crore rupees के आसपास इस इशू में लगाया। इसलिए कुल मिलाकर दोस्तों जो इशू है वो एटी फोर परसेंट बनने में कामयाब रहा। दो करोड़ कंपनी ने शेयर ऑफर किए और पहले दिन करीबन one crore sixty eight lakh share के लिए हमको एप्लीकेशन आता हुआ दिखा। Two eighty nine crore rupees जो है वो पहले दिन के अंदर दोस्तों जो रिटेल कैटेगरी, जो रिटेल कैटेगरी है उससे मेजर सब्सक्रिप्शन आया, बाकी एच एन आई और क्यू आई बी ने लगाया। तो पहले दिन का रिस्पॉन्स हम ठीक ठाक कह सकते हैं, बट मैंने जैसा आपको मैंने कहा शुरुआत में कि अभी दोस्तों तीन दिन बाकी है, right, three days are still left. Market तो ओपन होगा, आपको पता ही है मंडे को मार्केट्स की क्लोजिंग नहीं है, सेटलमेंट का हॉलीडे है, क्लियरिंग का हॉलीडे है, इसलिए दोस्तों ये जो सारे इशू है जो अभी खुल रहे हैं उनको बेसिकली चार दिन का आप समझ सकते हैं कि चार दिन तक आप इशू में पैसा लगा सकते हैं, क्योंकि सेटलमेंट के कारण यहाँ पर हो सकता है कि फंड की अगर प्रॉब्लम हो, बैंक की प्रॉब्लम हो, वो सब दिक्कत रह सकती है। इसलिए दोस्तों चार दिन का याद रखिएगा जो इशू है वो हमको देखने को मिल सकता है। वैसे आप मंडे को भी अप्लाई कर सकते हैं, राइट, अप्लाई हो सकता है, बट अगर यहाँ पर आपको अप्लाई नहीं करना है मंडे को तो ट्यूसडे और वेडनेसडे अभी बाकी है, ठीक है। बाकी देखिए कंपनी के बारे में ज़्यादा बात नहीं की तो थोड़ा सा कंपनी के बारे में चर्चा कर लेते हैं। जो कंपनी के फंडामेंटल्स है, because दोस्तों कंपनी का जिनको नहीं पता है बिजनेस क्या है, वेस्टर्न कैरियर्स नाम से पता चल जाता है। एक एसेट लाइट लॉजिस्टिक्स कंपनी है जो देखिए various types of services offer करती है, भले वो रेलवेज़ की हो, रोडवेज़ की हो, वाटरवेज़ की हो या फिर एयरवेज़ की हो, मतलब हर जगह दोस्तों कंपनी यहाँ पे काम करती है। मेटल से लगाकर एफएमसीजी आप बोलिए वो सब चीज़ दोस्तों कंपनी यहाँ पर लॉजिस्टिक्स में दे सकती है। बाकी जैसे मैंने कहा फाइनेंशियल्स अगर आप देखेंगे कंपनी के तो डेफिनेटली फाइनेंशियल्स आपको दिखेगा कि यहाँ कंपनी की ग्रोथ तो देखने को मिल रही है, ठीक है।
और अगर आप कंपनी का पैट देखेंगे तो वो भी आपको बढ़ता हुआ दिखा है, करीबन अस्सी करोड़ तक कंपनी का पैट पहुंच चुका है। कंपनी के ऊपर बोरिंग उतनी खास दिखती नहीं है, दो सौ छियासठ करोड़ की है। कंपनी के जो रिटर्न रेशियोज है वो बढ़िया हमको नजर आते हैं, बाईस परसेंट का रिटर्न ऑन इक्विटी, ऑलमोस्ट तीस परसेंट के आसपास return on capital employed, debt to equity favourable है पॉइंट सिक्स सेवन का। देन अगर आप देखेंगे price to book value three point four की है, बट हाँ प्राइस टू बुक वैल्यू खासकर देखते नहीं है ऐसी कंपनीज को। कंपनी अपना आईपीओ लेकर आई है at a price earning of twenty one. और अगर यहाँ पे आप कंपनीज देखेंगे लाइक कंटेनर कॉप वो फोर्टी सेवन के पी पे आपको अवेलेबल है। महिंद्रा लॉजिस्टिक्स तो दोस्तों अभी लॉस मेकिंग है इसलिए सिक्सटी टू के पी पे अवेलेबल है। टीसीआई एक्सप्रेस एक कंपनी है जो बत्तीस के पी पे अवेलेबल है। तो अगर आप खुद नोटिस करेंगे तो डेफिनेटली वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो कंपनी उतनी ज़्यादा एक्सपेंसिव नज़र नहीं आती। बट अगर अभी आपको मैं कहूँगा वेट एंड वॉच करिए, हम बात करेंगे इसके बारे में कि लगाना है नहीं लगाना है, वो भी ट्यूसडे को, बिकॉज जब थर्ड डे रहेगा, क्योंकि फोर्थ डे तक आप लगा सकते हैं, तो उस समय देखेंगे। बाकी हाँ, अगर ग्रे मार्केट की बात करता हूँ तो ग्रे मार्केट में तो देखिए अचानक से यहाँ पर शुरुआत हुई बारह पंद्रह परसेंट पर, और अभी दोस्तों थर्टी थ्री परसेंट तक ग्रे मार्केट पहुंच चुकी है। तो ग्रे मार्केट में भी अलग सी तेज़ी जो है वो बेसिकली हमको बनती हुई नजर आ रही है। तैंतीस परसेंट के आसपास का करंट प्रीमियम जो है वो हमको देखने को मिल चुका है, तो अच्छी बात है। अब देखते हैं यहाँ पर प्रीमियम कितना टिक पाता है। सबसे बड़ी बात तो यही है कि प्रीमियम कितना टिक पाता है, चार दिन तक कितना प्रीमियम रहता है। दूसरी बात, प्रीमियम अगर आप नोटिस करेंगे तो लगातार होता क्या है, आईपीओ बंद होने के बाद प्रीमियम नीचे आने लग जाता है, तो वो सब चीज़ें हैं। बट अभी देखते हैं होता क्या है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। अभी और भी यहाँ पर जैसे अपडेट आते रहेंगे हम बात करते रहेंगे लगातार सारे आईपीओ के ऊपर। तो बस आप चैनल के साथ जुड़ रहिए। इस वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना, और डेफिनेटली बताइए क्या आपने वेस्टर्न कैरियर्स में पहले दिन लगा दिया या फिर आप भी फाइनल डे लगाते हुए नजर आएंगे। वैसे फाइनल डे में काफ़ी लोगों को दिक्कत आई है बजाज हाउसिंग फाइनेंस में, बट इसमें नहीं आनी चाहिए बिकॉज ये उतना बड़ा टिकट साइज़ का आईपीओ नहीं है। Thank you friends for watching this video.